आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याएं और दशांश। हम अक्सर खबरों में सुनते हैं कि पेट्रोल का मूल्य 10 पैसे से बढ़ गया है, जबकि डीजल का 16 पैसे से। अब दिल्ली में पेट्रोल का मूल्य होगा इकहत्तर दशमलव एक दो रुपए और डीजल का मूल्य होगा छियासठ दशमलव तीन पाँच रुपए। इसी तरह क्या आपने दुकान से सामान खरीदने पर प्राप्त हुई रसीद को ध्यान से देखा है? क्या इस पर वस्तुओं का मूल्य सिर्फ पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स से अंकित किया होता है? आपने ऐसी संख्याओं में एक बिंदु प्रयोग होता हुआ देखा होगा। इसे हम कहते हैं दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट। दशमलव बिंदु का प्रयोग पूर्ण संख्याओं को भाग से अलग करने के लिए किया जाता है। जैसे यहाँ दशमलव बिंदु के प्रयोग से इकहत्तर रुपए और बारह पैसे अलग किए गए हैं। इसी प्रकार छियासठ रुपए और पैंतीस पैसे अलग किए गए हैं। ऐसी संख्याएं जिनमें दशमलव बिंदु का प्रयोग होता है कहलाती हैं दशमलव संख्याएं यानी डेसिमल नंबर्स। दशमलव संख्याएं भिन्न को व्यक्त करने का एक और तरीका है। हम कह सकते हैं कि दशमलव संख्याएं भिन्न का दशमलव रूप है। तो आइए इस वीडियो में हम दशांश यानी Tenth स्थान तक व्यक्त की जाने वाली दशमलव संख्याओं की समझ बनाएंगे। मान लीजिए एक बड़े वर्ग को हम पूर्ण भाग कहते हैं। अगर हम इसे 10 बराबर आकार वाली पट्टियों में विभाजित करें तो प्रत्येक पट्टी इस पूर्ण भाग का एक दशांश भाग निरूपित करेगी। अगर हम इनमें से तीन भाग छायांकित करते हैं तो इस पूर्ण भाग में छायांकित भाग की भिन्न यानी फ्रैक्शन क्या होगी? सोचिए सोचिए। छायांकित भाग की भिन्न होगी तीन दशांश यानी कि थ्री Tenths। जब किसी भिन्न का हर दस, सौ, हजार इत्यादि जैसी संख्याएं हो तो हम दशमलव रूप में व्यक्त कर सकते हैं। जैसे तीन दशांश को दशमलव रूप में इस प्रकार व्यक्त करते हैं और इसे हम पढ़ते हैं शून्य दशमलव तीन। किसी भिन्न को दशमलव रूप में व्यक्त करने पर हमें दशमलव संख्या प्राप्त होती है, इसलिए हम कह सकते हैं कि दशमलव संख्याएं भिन्न का दशमलव रूप है। हम कह सकते हैं कि अगर भिन्न का हर दस हो तो उसे दशमलव रूप में व्यक्त करने के लिए हम अंश की संख्या को लिखते हैं और इसके सबसे दाईं ओर के अंक से पहले दशमलव बिंदु रखते हैं। अगर अंश में एक ही अंक हो तो दशमलव बिंदु के पहले शून्य रखते हैं। आइए इसे स्थानीय मान सारणी यानी प्लेस वैल्यू टेबल में व्यवस्थित करने का प्रयास करें। जैसा कि आप जानते हैं, दाईं ओर जाते हुए प्रत्येक स्थान का मूल्य 10 गुना कम होता है। इसी क्रम के साथ सारणी में हम एक और स्थान जोड़ेंगे जिसे कहेंगे दशांश। इकाई के दाईं ओर होने के कारण इस स्थान का मान भी इकाई से 10 गुना कम होगा यानी कि एक दशांश होगा। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शून्य दशमलव तीन में शून्य इकाई है और तीन दशांश है।
इसी के साथ हम कह सकते हैं कि दशमलव बिंदु इकाइयों को दशांश से अलग करता है, यानी कि एक पूर्ण संख्या को भाग से अलग करता है। अब यहाँ देखिए, यहाँ एक पूर्ण वर्ग छायांकित है और एक वर्ग का छह दशांश भाग छायांकित है, इसलिए इकाई के स्थान पर एक लिखेंगे और चूंकि 10 में से छह भाग छायांकित है, इसलिए दशांश के स्थान पर छह लिखेंगे। इसे दशमलव रूप में एक दशमलव छह इस प्रकार व्यक्त किया जाएगा। ध्यान दीजिए कि स्थानीय मान सारणी में हम दशमलव बिंदु को नहीं लिखते। आज हमने सीखा दशमलव संख्याएं और दशांश। अगले वीडियो में हम सीखेंगे भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। आज हम सीखेंगे भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। यह एक वर्ग है जिसका चार पंचमांश भाग छायांकित है। आइए इसे दशमलव रूप में व्यक्त करें। क्या आप बता सकते हैं यह हम कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। किसी भी भिन्न को दशमलव रूप में व्यक्त करने के लिए हमें उसकी तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करनी होगी, जिसका हर दस, सौ, हजार जैसे संख्या हो। चार पंचमांश की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करने के लिए हम इस वर्ग के प्रत्येक भाग को दो बराबर भागों में विभाजित करते हैं तो हमें कुल दस बराबर भाग प्राप्त होंगे। इनमें से अब आठ भाग छायांकित हैं। हम कह सकते हैं कि चार पंचमांश की तुल्य भिन्न है आठ दशांश। इसी को हम दशमलव रूप में शून्य दशमलव आठ से व्यक्त करेंगे। साधारणतः किसी भिन्न की तुल्य भिन्न पता करने के लिए हम उसके अंश और हर को एक ही संख्या से गुणा करते हैं। इसी प्रकार हम किसी दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हमें दो दशमलव छह को भिन्न के रूप में व्यक्त करना है। दो दशमलव छह में दो इकाइयां हैं और छह दशांश है। मान लीजिए हम एक वर्ग को एक इकाई मानते हैं। इस तरह से दो इकाइयों के लिए हम दो वर्ग लेंगे। इसी के साथ अब यहाँ छह दशांश भी है, इसलिए हम एक और वर्ग को दस बराबर भागों में विभाजित कर इनमें से छह भाग लेंगे। इस वर्ग में अगर हम दो भागों को जोड़कर इनका एक ही भाग बनाते हैं तो हमें कुल पांच भाग प्राप्त होंगे, जिनमें से तीन भाग छायांकित है। भिन्न के रूप में इसे तीन बटे पाँच से व्यक्त किया जा सकता है। इस प्रकार दो पूर्ण वर्ग और तीन बटे पाँच भिन्न साथ में दो और तीन बटे पाँच के रूप में व्यक्त किए जा सकते हैं। इसलिए दो दशमलव छह को भिन्न के रूप में दो और तीन बटे पाँच से व्यक्त किया जाएगा।
भिन्नों की ही तरह हम दशमलव संख्याओं को भी संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं। आइए इसे समझें। यहाँ एक संख्या रेखा है। दशमलव संख्याओं का निरूपण देखने के लिए इस पर हमने कुछ ही संख्याएं ली हैं। चलिए इकाई दूरी के 10 भाग बनाएं। क्या आप बता सकते हैं इसमें से एक भाग कैसे व्यक्त किया जाएगा? सोचिए सोचिए। सही सोचा, यह होगा एक बटे दस। इसे ही हम शून्य दशमलव एक से व्यक्त करते हैं। इसी प्रकार दो दशांश भाग शून्य दशमलव दो से, तीन दशांश भाग शून्य दशमलव तीन से व्यक्त किया जाएगा। जरा सोचिए, अगर हमें दो दशमलव छह को संख्या रेखा पर निरूपित करना होगा तो कैसे करेंगे? यहाँ भी हम इकाई दूरी को 10 बराबर भागों में विभाजित करेंगे। चूंकि दो दशमलव छह में दो इकाइयां हैं और छह दशांश है, इसलिए हम दो के आगे छह भाग गिनेंगे। इससे हमें दो दशमलव छह का स्थान प्राप्त होगा। इसी प्रकार तीन दशमलव नौ को संख्या रेखा पर निरूपित करने के लिए हम इकाई दूरी के 10 बराबर भाग बनाएंगे और तीन के आगे नौ भाग गिनेंगे। इससे हमें तीन दशमलव नौ का स्थान प्राप्त होगा। अब आइए जानते हैं, आज हमने सीखा भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। अगले वीडियो में हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है। आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है। दशमलव संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है? किसी भी संख्या में प्रत्येक स्थान अपने पिछले स्थान से 10 गुना छोटा होता है। इस तरह से इकाई का स्थान दहाई के स्थान से 10 गुना छोटा है और इसी प्रकार दशांश का स्थान इकाई के स्थान से 10 गुना छोटा है। आप जानते ही होंगे कि संख्या रेखा पर दाईं ओर संख्याओं का मान बढ़ता है और बाईं ओर घटता है। इस समझ से हम दशमलव संख्याओं की तुलना कर सकते हैं। जैसे यहाँ तीन दशमलव नौ दो दशमलव छह के दाईं ओर है, इसलिए तीन दशमलव नौ बड़ा है दो दशमलव छह से। या हम कह सकते हैं कि दो दशमलव छह तीन दशमलव नौ के बाईं ओर है, इसलिए दो दशमलव छह छोटा है तीन दशमलव नौ से। दशमलव संख्याओं की तुलना संख्या रेखा के बिना भी की जा सकती है। इसके लिए पहले हम दशमलव बिंदु के बाईं ओर व्यक्त की गई पूर्ण संख्याओं यानी होल नंबर्स की तुलना करते हैं। जैसे 12.5 और 14.2 में पूर्ण संख्या 14 पूर्ण संख्या 12 से बड़ी है, इसलिए 14.2 12.5 से बड़ी है। जरा सोचिए, अगर पूर्ण संख्याओं का मान बराबर होगा तो आप तुलना कैसे करेंगे? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं। जब दोनों दशमलव संख्याओं में पूर्ण संख्याएं बराबर होंगी तो हम दशांश भागों की तुलना करते हैं। जैसे 23.4 और 23.7 में पूर्ण भाग बराबर हैं, इसलिए हम दशांश भागों की तुलना करेंगे। यहाँ सात दशांश चार दशांश से बड़ा है, इसलिए 23.7 बड़ा है 23.4 से। आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं की तुलना कैसे की जाती है। अगले वीडियो में दशांश से संबंधित कुछ उदाहरण देखेंगे। आज हम देखेंगे दशांश से संबंधित उदाहरण। दिए चित्र को देखकर पता कीजिए कि सिरिंज में दवाई की मात्रा कितनी है। जैसा कि हम देखते हैं, सिरिंज पर स्केल मिलीलीटर में अंकित की गई है, यानी कि यहाँ तक दवाई होने पर हम कहते हैं कि दवाई की मात्रा एक मिलीलीटर है। आप यह भी देख सकते हैं कि यहाँ प्रत्येक मिलीलीटर को 10 बराबर भागों में बांटा गया है। इस प्रकार मिलीलीटर का एक भाग होगा एक दशांश मिलीलीटर। चूंकि यहाँ दो पूर्ण है और पांच दशांश है, इसलिए सिरिंज में दवाई की मात्रा होगी दो दशमलव पांच मिलीलीटर। अगला उदाहरण, जयंत ने तीन और एक बटे दो रोटियां खाई हैं। आप इसे दशमलव में कैसे व्यक्त कर सकते हैं? जयंत ने तीन और एक बटे दो रोटियां खाई हैं। यहाँ तीन और एक बटे दो यह संख्या एक भिन्न यानी फ्रैक्शन है। तीन और एक बटे दो का दशमलव रूप हम निम्न प्रकार से भी प्राप्त कर सकते हैं। चूंकि तीन और एक बटे दो में तीन पूर्ण है और एक आधा है, इसलिए हम इसे तीन धन एक बटे दो भी लिख सकते हैं। यहाँ तीन पूर्ण भाग है और एक पूर्ण भाग का आधा भाग है। यहाँ हमें एक बटे दो को ऐसी भिन्न में परिवर्तित करना होगा जिसका हर दस, सौ, हजार जैसी संख्याएं हों। इसके लिए हम इस पूर्ण भाग को दस बराबर भागों में विभाजित करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, अब यहाँ रोटी के दस में से पांच भाग है, इसलिए एक बटे दो की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है पांच बटे दस। तो बताइए, अब तीन इकाइयां और पांच दशांश दशमलव रूप में कैसे व्यक्त करेंगे? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। तीन इकाइयां और पांच दशांश व्यक्त किया जाएगा तीन दशमलव पांच से। एक बटे दो की तुल्य भिन्न पता करने का एक और तरीका भी है। इसके लिए हम एक बटे दो के अंश एक और हर दो को पांच से गुना करेंगे। इससे हमें एक बटे दो की तुल्य भिन्न प्राप्त होगी पांच बटे दस।
इसे हम दशमलव रूप में लिखते हैं शून्य दशमलव पाँच से। इसी के साथ तीन और एक बटे दो को तीन धन शून्य दशमलव पाँच से व्यक्त कर सकते हैं, यानी कि तीन दशमलव पाँच से। तो दशमलव में हम यह कह सकते हैं कि जयंत ने तीन दशमलव पाँच रोटियाँ खाई हैं। आज हमने देखे दशांश से संबंधित उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे संबंधित कुछ मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे। आज हम देखेंगे दशांश से संबंधित मिथ्या धारणाएँ और कुछ साधारण गलतियाँ। मिथ्या धारणा एक एक दिन शिक्षक ने बच्चों को एक बटे दो को दशमलव रूप में व्यक्त करने के लिए कहा। मनीष ने एक बटे दो का दशमलव रूप शून्य दशमलव एक लिखा, नीरज ने एक दशमलव दो लिखा और सीमा ने शून्य दशमलव पाँच लिखा। तो बताइए, तीनों में कौन सही है? बच्चे यह समझ नहीं पाते कि किसी भिन्न को दशमलव रूप में व्यक्त करने के लिए उसका हर दस, सौ, हजार इत्यादि जैसी संख्याएँ होना आवश्यक है। कुछ बच्चे नजरअंदाज कर देते हैं कि यहाँ हर दस नहीं है और वे एक बटे दो के अंश को दशमलव बिंदु के बाद लिखकर एक बटे दो का दशमलव रूप शून्य दशमलव एक लिखते हैं। कुछ बच्चों की यह समझ बन जाती है कि दशमलव रूप में व्यक्त करते समय अंश को दशमलव बिंदु के पहले और हर को दशमलव बिंदु के बाद लिखा जाता है। ये दोनों जवाब गलत है, इसलिए ऑप्शन एक और ऑप्शन दो गलत है। सही समझ यह है कि एक बटे दो की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शंस पता करनी होगी, जिसका हर दस, सौ, हजार इत्यादि जैसी संख्याएँ हों। एक बटे दो के अंश एक और हर दो को पाँच से गुणा करने पर हमें पाँच बटे दस यह तुल्य भिन्न प्राप्त होती है। इसे दशमलव रूप में व्यक्त किया जाता है शून्य दशमलव पाँच से, इसलिए एक बटे दो बराबर शून्य दशमलव पाँच है, यानी कि ऑप्शन तीन सही जवाब है। मिथ्या धारणा दो, दशमलव संख्याओं की तुलना करना सीखते समय शिक्षक ने समीर से सवाल पूछा, क्या दशमलव संख्याएँ शून्य से छोटी होती है? इस पर समीर ने जवाब दिया, हाँ। क्या आप बता सकते हैं कि समीर का जवाब सही है या गलत? कई बार यह मिथ्या धारणा बन जाती है कि दशमलव संख्याएँ शून्य से छोटी होती है। इस समझ के साथ समीर के जवाब को सही समझा जाता है और ऑप्शन एक यह गलत जवाब दिया जाता है। सही समझ यह है कि दशमलव संख्याएँ पूर्ण भाग का भाग यानी पार्ट ऑफ अ होल व्यक्त करती हैं, जो कि शून्य से ज्यादा ही होता है। अगर हम किसी दशमलव संख्या को संख्या रेखा पर व्यक्त करेंगे तो हम देख सकते हैं कि इसका स्थान शून्य के दाईं ओर ही होता है। जैसा कि आपको पता होगा कि संख्या रेखा पर दाईं ओर संख्याओं का मान बढ़ता है और बाईं ओर घटता है। चूँकि प्रत्येक दशमलव संख्या शून्य के दाईं ओर निरूपित की जाती है, इसलिए दशमलव संख्याएँ शून्य से बड़ी होती हैं, यानी कि सही जवाब है ऑप्शन दो।
अब आइए देखते हैं दशांश से संबंधित कुछ साधारण गलतियां। कुछ बच्चे दशमलव संख्याओं को स्थानीय मान सारणी यानी प्लेस वैल्यू टेबल में व्यक्त करते समय दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट को भी सारणी में दर्शाते हैं। यह गलत समझ है। हम स्थानीय मान सारणी में अंकों को उनके स्थानों पर दर्शाते हैं, क्योंकि संख्या में किसी अंक का मान उसके स्थान पर निर्भर करता है। जैसे 103.4 में चार दशांश स्थान पर है, इसलिए इसका मान है 0.4, लेकिन स्थानीय मान सारणी में हम इसे सिर्फ चार इस अंक से व्यक्त करते हैं। यहाँ हम दशमलव बिंदु नहीं दर्शाते। संख्याओं में अंकों के स्थानों की बात करें तो बच्चों को दशांश और दहाई के स्थानों में उलझन होती है। इस तरह से चौंतीस दशमलव आठ में तीन दशांश का अंक और आठ दहाई का अंक समझा जाता है। यह समझना जरूरी है कि दशमलव बिंदु के दाईं तरफ दशांश का स्थान होता है और दहाई का स्थान दशमलव बिंदु के बाईं ओर दूसरा स्थान होता है। अगर हम एक पट्टी को एक इकाई माने तो दस पट्टियों के समूह को एक दहाई कहा जाता है। अब अगर हम एक पट्टी लेकर इसके दस बराबर भाग बनाएं तो इनमें से एक भाग एक दशांश कहलाता है। इसलिए दहाई के स्थान का अंक दस इकाइयों के कितने समूह है यह बताता है, जबकि दशांश का अंक एक इकाई के दस बराबर भागों में से कितने भाग लिए हैं यह दर्शाता है। कुछ बच्चे इकाई के स्थान के बाद एकांश यानी वंस का स्थान भी जोड़ते हैं, जबकि ऐसा कोई भी स्थान नहीं होता। दशमलव बिंदु के बाद में दशांश का स्थान होता है। किसी वस्तु का दशांश भाग एक बटे दस से व्यक्त किया जाता है। इस तरह से एकांश का अर्थ होगा एक बटे एक मतलब एक, लेकिन हम एक को इकाई के स्थान पर ही दर्शाते हैं, इसलिए हमें एकांश स्थान की जरूरत नहीं, इसलिए हम यह स्थान नहीं दर्शाते। आज हमने देखी दशांश से संबंधित मिथ्या धारणाएं और कुछ साधारण गलतियां। आज हम सीखेंगे शतांश और हजारवां। एक फल वाला फल बेच रहा था। रास्ते से जाते हुए राहुल की नजर फलों पर पड़ी। ताजे ताजे सेब देखकर उसका मन ललचा गया। उसने फल वाले को सेब का दाम पूछा। फल वाले ने दाम बताया पचपन रुपए प्रति किलो। अगर राहुल आधा किलो सेब खरीदता है तो उसे फल वाले को कितने रुपए देने चाहिए? सोचिए सोचिए।
सही सोचा, चूँकि राहुल आधा किलो सेब खरीद रहा है तो उसे दाम भी आधा ही देना पड़ेगा, यानी कि सत्ताईस रुपए पचास पैसे। क्या आप बता सकते हैं इसे हम रुपए में कैसे व्यक्त करेंगे? इसके लिए हमें संख्या के दशांश यानी टेंस के स्थान के साथ साथ शतांश यानी Hundredths और हजारवें यानी थाउजेंड स्थानों की जानकारी भी होना आवश्यक है। तो आइए रोचक तरीके से इनकी समझ बनाएँ। यह एक रुपया है। क्या आपको पता है कि एक रुपया बराबर कितने पैसे होते हैं? एक रुपया बराबर सौ पैसे होते हैं। जैसे मान लीजिए एक पूर्ण वर्ग रुपए एक को निरूपित करता है। अगर हम इसे दस बराबर भागों में विभाजित करते हैं तो प्रत्येक भाग होगा एक दशांश। अगर हम प्रत्येक दशांश भाग के भी दस बराबर भाग बनाते हैं तो हमें ऐसे कुल सौ बराबर भाग प्राप्त होंगे। अब हम कह सकते हैं कि एक पूर्ण वर्ग बराबर सौ भाग है, यानी कि एक रुपया बराबर सौ पैसे। अगर हम सिर्फ़ एक भाग की बात करें तो यह संपूर्ण वर्ग का एक शतांश भाग है, यानी कि एक पैसा रुपए का एक शतांश भाग है। यह एक भिन्न यानी फ्रैक्शन है, जिसका अंश एक और हर सौ है। एक भिन्न जिसका हर सौ हो को हम दशमलव रूप में लिख सकते हैं, जैसे एक शतांश को इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं। इसे हम पढ़ते हैं शून्य दशमलव शून्य एक। अब यह दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट के बाद दो स्थान हैं। दशमलव बिंदु के दाईं ओर पहला स्थान दशांश यानी Tenths का है और दूसरा स्थान शतांश यानी Hundredths का है। जैसा कि आप देख सकते हैं, पूर्ण वर्ग का दसवां भाग एक दशांश है। ठीक इसी प्रकार एक दशांश का दसवां भाग एक शतांश है। इससे आप क्या समझते हो? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। जैसे जैसे हम बाएँ से दाएँ जाते हैं, प्रत्येक स्थान का मान पिछले स्थान के मान से एक दशांश होता जाता है। इस समझ के साथ आइए अधूरे सवाल को पूरा करते हैं। सवाल था, सत्ताईस रुपए पचास पैसे को रुपयों में व्यक्त कैसे करेंगे? चूँकि एक रुपए बराबर सौ पैसे, इसलिए एक पैसा बराबर एक बटे सौ रुपए। इस तरह से पचास पैसे बराबर पचास बटे सौ रुपए, यानी कि शून्य दशमलव पाँच शून्य रुपए। इस प्रकार सत्ताईस रुपए और शून्य दशमलव पाँच शून्य रुपए साथ में सत्ताईस दशमलव पाँच शून्य रुपए बन जाएँगे।
जरा सोचिए, अगर हम 100 भागों में से प्रत्येक भाग को 10 बराबर भागों में विभाजित करते हैं तो कितने भाग होंगे? सोचिए सोचिए। सही सोचा, एक भाग के 10 भाग, इसलिए 100 भागों के 100 गुना 10 बराबर हजार भाग। इन हजार भागों में से अगर हम एक भाग लेते हैं तो यह इस संपूर्ण वर्ग का एक हजारवा यानी वन थाउजेंड भाग होगा। इसे ही हम इस प्रकार व्यक्त कर सकते हैं और पढ़ते हैं शून्य दशमलव शून्य शून्य एक। इस प्रकार से दशमलव बिंदु के दाईं ओर तीसरा स्थान है हजारवा। यहाँ एक संख्या है, क्या आप इसे पढ़ सकते हैं? प्रयास कीजिए। आपने बिल्कुल सही पढ़ा होगा। इसे हम पढ़ेंगे एक सौ पच्चीस दशमलव तीन सात आठ। यहाँ दशमलव बिंदु के बाईं ओर पूर्ण संख्या यानी होल नंबर है। इन्हें व्यक्त करने के लिए हम इकाई यानी यूनिट्स, दहाई यानी टेंस, सैकड़ा यानी Hundredths और हजार यानी थाउजेंड्स जैसे स्थानों का प्रयोग करते हैं। इसी प्रकार दशमलव बिंदु के दाईं ओर एक संपूर्ण का भाग व्यक्त किया जाता है। इसके लिए हम दशांश, शतांश और हजारवा जैसे स्थानों का प्रयोग करते हैं। अगर हम दाएं से बाएं जाते हैं तो प्रत्येक स्थान अपने पिछले स्थान से 10 गुना बड़ा होता है, तो इस दिशा में हम 10 से गुना करते हुए जाते हैं। इसी प्रकार अगर हम बाएं से दाएं जाते हैं तो प्रत्येक स्थान पिछले स्थान से 10 गुना छोटा होता है, इसीलिए इस दिशा में हम 10 से विभाजित करते हुए जाते हैं। तो बताइए, एक शतांश और एक हजारवा में क्या संबंध है? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। एक हजारवा एक शतांश का दसवां भाग है, यानी कि एक हजारवा एक शतांश से दस गुना छोटा है। आज हमने सीखा शतांश और हजारवा। अगले वीडियो में हम सीखेंगे भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। आज हम सीखेंगे भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। अब चलिए जानते हैं भिन्नों को दशमलव रूप में कैसे व्यक्त करें। मान लीजिए हमें तीन चौथाई को दशमलव रूप में व्यक्त करना है। इसके लिए हमें तीन चौथाई की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करनी होगी, जिसका हर 10, 100 या हजार हो। यहाँ हम किसी भी प्रकार से तीन चौथाई का हर 10 नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम तीन चौथाई के अंश और हर को 25 से गुणा करें तो हमें तीन चौथाई की तुल्य भिन्न पचहत्तर शतांश प्राप्त होती है, जिसका हर 100 है। अब हम पचहत्तर शतांश को शून्य दशमलव सात पाँच लिख सकते हैं।
चलिए अब हम जानते हैं दशमलव रूप से भिन्न कैसे प्राप्त करें। मान लीजिए हमें तीन दशमलव दो पाँच को भिन्न के रूप में व्यक्त करना है। इसके लिए हम एक संपूर्ण यानी कि एक इकाई को एक वर्ग मानेंगे। शतांश तक की संख्या दर्शाने के लिए हम इसे 100 बराबर भागों में विभाजित करेंगे। तीन को दर्शाने के लिए हम तीन वर्ग लेंगे और इनके सभी भागों को छायांकित करेंगे। और 25 शतांश दर्शाने के लिए हम 100 में से 25 भागों को छायांकित करेंगे, जो कि व्यक्त किया जाएगा भिन्न 25 बटे सौ से। जैसा कि आप देख सकते हैं, इस वर्ग का छायांकित भाग पूर्ण वर्ग का एक चौथाई भाग है, इसलिए हम 25 बटे सौ के स्थान पर एक चौथाई लिखेंगे। इस तरह तीन पूर्ण और एक चौथाई भाग भिन्न के रूप में तीन और एक चौथाई इस प्रकार व्यक्त किए जाएंगे। इसलिए तीन दशमलव दो पाँच का भिन्न के रूप में रूपांतरण है तीन और एक चौथाई। गणित में किसी भी दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में व्यक्त करने के लिए हम पूर्ण भाग और इकाई से छोटे भाग को अलग करते हैं। फिर हम इकाई से छोटे भाग को भिन्न के रूप में व्यक्त करते हैं। फिर इस भिन्न का सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म प्राप्त करते हैं और अंत में पूर्ण भाग को इकाई से छोटे भाग के साथ लिखते हैं। आज हमने सीखा भिन्न का दशमलव में रूपांतरण और दशमलव का भिन्न में रूपांतरण। अगले वीडियो में हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। आज हम सीखेंगे दशमलव संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। जरा सोचिए, क्या हम शतांश और हजारवें स्थान तक की संख्याओं को संख्या रेखा पर व्यक्त कर सकते हैं? सोचिए सोचिए। हाँ, हम जरूर कर सकते हैं। जैसे यहाँ देखिए, इस संख्या रेखा पर शून्य से दस तक संख्याएं व्यक्त की हैं। अगर हम संख्या रेखा को बड़ा करते हैं तो हम शून्य से एक तक का अंतर दस बराबर भागों में विभाजित कर सकते हैं। इसके साथ हम शून्य दशमलव एक, शून्य दशमलव दो, शून्य दशमलव तीन इत्यादि संख्याएं व्यक्त कर सकते हैं। इसी तरह अगर हम संख्या रेखा को और बड़ा करते हैं तो हम शून्य और शून्य दशमलव एक के अंतर के भी दस भाग बना सकते हैं। इस तरह से हम शून्य से एक तक के अंतर के कुल सौ भाग बना सकते हैं। इनके उपयोग से अब हम शून्य दशमलव शून्य एक, शून्य दशमलव शून्य दो, शून्य दशमलव शून्य तीन जैसी शतांश स्थान तक की संख्याओं को व्यक्त कर सकते हैं। इसी प्रकार हम संख्या रेखा को और बढ़ाकर शून्य से शून्य दशमलव शून्य एक तक के अंतर को भी दस भागों में विभाजित कर सकते हैं। यह हर एक भाग हजारवां भाग होगा, यानी कि अब हम शून्य दशमलव शून्य शून्य एक, शून्य दशमलव शून्य शून्य दो, शून्य दशमलव शून्य शून्य तीन जैसी हजारवें स्थान तक की संख्याओं को भी व्यक्त कर सकते हैं।
इस प्रकार आज हमने सीखा दशमलव संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। अगले वीडियो में हम इससे संबंधित कुछ उदाहरण देखेंगे। आज हम देखेंगे शतांश और हजारवा के उदाहरण। अध्यापक ने अक्षय की लंबाई मापी। लंबाई थी 145 सेंटीमीटर। अध्यापक ने अक्षय को इसे मीटर में व्यक्त करने के लिए कहा। अक्षय ने लंबाई लिखी 1.45 मीटर। क्या उसने लंबाई सही प्रकार से व्यक्त की है? चलिए 145 सेंटीमीटर को मीटर में व्यक्त करें। जैसा कि आप जानते होंगे कि 100 सेंटीमीटर बराबर एक मीटर है, यानी कि एक सेंटीमीटर का एक भाग ऐसे 100 भाग होते हैं एक मीटर। इसे देखकर हम कह सकते हैं कि एक सेंटीमीटर बराबर एक शतांश मीटर। इस प्रकार 145 सेंटीमीटर बराबर 145 शतांश मीटर। जब हर 100 हो, तब हम अंश के दाईं ओर के दो स्थानों को छोड़कर दशमलव बिंदु यानी डेसिमल पॉइंट रखते हैं। इस तरह से 145 सेंटीमीटर बराबर 1.45 मीटर। आइए इसे दूसरे तरीके से समझें। 145 सेंटीमीटर बराबर 100 सेंटीमीटर धन 45 सेंटीमीटर। चूँकि 100 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर और 45 सेंटीमीटर बराबर 45 शतांश मीटर यानी कि 0.45 मीटर, इसलिए 145 सेंटीमीटर बराबर 1 मीटर धन 0.45 मीटर यानी कि 1.45 मीटर। इस प्रकार अक्षय ने मीटर में लंबाई को सही प्रकार से व्यक्त किया है। अगला उदाहरण, रिया अपनी माँ के साथ सब्जी मंडी गई। उसे एक तरबूज खरीदना था। उसने दो तरबूज पसंद किए। एक का वजन था तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम और दूसरे का वजन था तीन दशमलव दो तीन किलोग्राम। माँ ने रिया से पूछा, कौन से तरबूज का वजन ज्यादा है, तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम वाले तरबूज का या तीन दशमलव दो तीन किलोग्राम वाले तरबूज का? इस पर रिया का सही जवाब क्या होना चाहिए? यहाँ हमें दोनों तरबूजों के वजनों की तुलना करनी है। तरबूजों के वजन दशमलव संख्याओं में व्यक्त किए हैं। किन्हीं भी दो दशमलव संख्याओं की तुलना करने के लिए पहले हम इसके पूर्ण भाग की तुलना करते हैं। जिस दशमलव संख्या का पूर्ण भाग बड़ा, वह संख्या बड़ी होती है। यहाँ तीन दशमलव दो पाँच नौ का पूर्ण भाग तीन है और तीन दशमलव दो तीन का पूर्ण भाग भी तीन ही है, यानी कि दोनों के पूर्ण भाग बराबर हैं। ऐसी स्थिति में हम दशांश स्थान के अंक की तुलना करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, दोनों संख्याओं में दशांश स्थान पर अंक दो है, इसलिए हम शतांश स्थान के अंकों की तुलना करेंगे।
यहाँ तीन दशमलव दो पाँच नौ के शतांश स्थान पर पाँच है और तीन दशमलव दो तीन के शतांश स्थान पर तीन है। चूँकि पाँच शतांश तीन शतांश से बड़ा है, इसलिए हम कह सकते हैं कि तीन दशमलव दो पाँच नौ तीन दशमलव दो तीन से बड़ी संख्या है। इसलिए रिया का जवाब होना चाहिए तीन दशमलव दो पाँच नौ किलोग्राम। अगला उदाहरण, एक परीक्षा में अनुराग को 40 में से 29 मार्क्स मिले। प्राप्त मार्क्स को भिन्न के रूप में निरूपित कर इसका दशमलव रूप प्राप्त करें। अनुराग को 40 में से 29 मार्क्स मिले, इसलिए प्राप्त मार्क्स की भिन्न होगी उनतीस बटे चालीस। आइए इसे दशमलव रूप में व्यक्त करें। इसके लिए हमें उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न यानी इक्विवेलेंट फ्रैक्शन पता करनी होगी, जिसका हर 10, 100 या हजार हो। क्या आप बता सकते हैं उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न क्या होगी, जिसका हर 10, 100 या हजार जैसी संख्या हो? सोचिए सोचिए। चलिए हम बताते हैं। यहाँ हम किसी भी प्रकार से उनतीस बटे चालीस का हर 10 या 100 नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम उनतीस बटे चालीस के अंश उनतीस और हर चालीस को 25 से गुना करें तो हमें उनतीस बटे चालीस की तुल्य भिन्न सात सौ पच्चीस बटे हजार प्राप्त होती है, जिसका हर हजार है। अब हम सात सौ पच्चीस बटे हजार को शून्य दशमलव सात दो पाँच लिख सकते हैं। यह उनतीस बटे चालीस का दशमलव रूप है। अगला उदाहरण, आकाश ने एक दशमलव शून्य पाँच छह को भिन्न के रूप में एक और सात बटे एक सौ पच्चीस लिखा। क्या आकाश ने दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में सही प्रकार से व्यक्त किया है? यहाँ एक इकाई है, शून्य दशांश है, पांच शतांश है और छह हजारवें है। जैसा कि आप जानते हैं, दाएं से बाएं अंकों का स्थानीय मान दस गुना होता जाता है, इसलिए हम कह सकते हैं कि पांच शतांश बराबर पचास हजारवें हैं। इस तरह से अब यहाँ कुल छप्पन हजारवें हैं। एक पूर्ण के हजार बराबर भागों में से छप्पन भागों के लिए हम भिन्न छप्पन बटे हजार लिख सकते हैं। अगर हम अंश और हर को आठ से विभाजित करें तो हमें इस भिन्न का सरलतम रूप यानी सिंपलेस्ट फॉर्म प्राप्त होता है सात बटे एक सौ पच्चीस। अब एक इकाई और सात बटे एक सौ पच्चीस भाग मिलाकर भिन्न एक और सात बटे एक सौ पच्चीस लिखा जा सकता है। इसलिए आकाश ने दशमलव संख्या को भिन्न के रूप में सही प्रकार से व्यक्त किया है। आज हमने देखे शतांश और हजारवा के उदाहरण। अगले वीडियो में इनसे जुड़ी मिथ्या धारणाओं को दूर करेंगे।